आज का हमारा टॉपिक है chromosomal theory of inheritance. इस थ्योरी के मुताबिक क्रोमोसोम्स हेरिडिटी के अंदर मेजर रोल प्ले करते हैं और इस पूरी थ्योरी या इस पूरे टॉपिक के अंदर हम यही चीज़ पढ़ने लगे हैं या यही चीज़ साबित करेंगे। मुख्तलिफ़ साइंटिस्ट हैं, उनके हम हाइपोथेसिस, उनका काम, उनकी थ्योरीज़, उनके ऑब्जेक्शंस, एक्सपेरिमेंट्स, इन सबको पढ़ेंगे और वो सारे एक्सपेरिमेंट्स और वो सारी थ्योरीज़ जो सी है वो यही चीज़ साबित करेंगी कि क्रोमोसोम जो हैं वो हेरिडिटी में मेजर रोल प्ले करते हैं। तो सबसे पहले इसकी स्टेटमेंट स्टेटमेंट इसकी यही है, chromosomal theory of inheritance. Statement इसकी क्या है? Chromosomes play central role in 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 heredity. Chromosome जो से हैं वो हेरिडिटी में मेजर रोल प्ले कर रहे हैं। हेरिडिटी असल में क्या है? करेक्टरिस्टिक्स का नेक्स्ट जनरेशन में जाना, inheritance ही है एक्चुअली ये हमारी। जो करेक्टर्स हैं वो नेक्स्ट जनरेशन में मूव कर रहे हैं और उनकी मूवमेंट में कौन सी चीज़ मेजर रोल प्ले कर रही है, वो क्रोमोसोम्स मेजर रोल प्ले कर रहे हैं। अब तीन साइंटिस्ट का वर्क है जो हम इस पूरे टॉपिक के अंदर डिस्कस करेंगे जो इन से, इसी चीज़ से रिलेटेड है। सबसे पहले साइंटिस्ट जो उनसे हैं वो कार्ल कोरन है, दूसरे साइंटिस्ट वाल्टर सूटन और तीसरे साइंटिस्ट जो उनसे हैं वो थॉमस हंट मॉर्गन हैं। सबसे पहले कार्ल कोरन का वर्क देखेंगे कि इन्होंने क्या कहा था या इनका वर्क जो है ना वो असल में बेसिक था। इनके वर्क से आगे मज़ीद दूसरे साइंटिस्ट जो से उन्होंने अपना काम या अपने जो एक्सपेरिमेंट्स थे उनको करना शुरू किया था इन मेंडल्स के वर्क पर। कार्ल कोरन ने 1900 में मेंडल्स के वर्क को रीडिस्कवर किया था, क्योंकि जिस वक्त मेंडल ने अपने हाइपोथेसिस, अपने लाज और अपने जो सा वर्क था उसको प्रपोज किया था, अपना वर्क जब उन्होंने किया था तब इतना अवेयर नहीं थे लोग Genetics से और ये जीन्स, गमीट्स, इन सब से, तो इसलिए किसी ने उसको इतना सराहाया नहीं था। इसलिए कार्ल कोरन ने 1900 में दोबारा से रीडिस्कवर किया था मेंडल्स के वर्क को और ये चीज़ उन्होंने अपने एक पेपर में पब्लिश की थी। फिर दूसरे साइंटिस्ट हैं वाल्टर सूटन। वाल्टर सूटन ने क्या किया, 1902 में इन्होंने अपनी थ्योरी को प्रपोज किया था। वाल्टर सूटन ने अपनी थ्योरी को प्रपोज किया था 1902 में और इनकी थ्योरी क्या थी? इनकी थ्योरी ये थी, उसकी स्टेटमेंट है chromosomes pair with one another during meiosis, के मीओसिस के दौरान जो क्रोमोसोम्स हैं वो एक दूसरे के साथ पेयर अप हो रहे हैं। और ये जो थ्योरी थी, ये वाली जो सी उनकी बात थी, असल में ये डायरेक्टली सपोर्ट कर रही थी chromosomal theory of inheritance को। कैसे सपोर्ट कर रही थी? क्योंकि उन्होंने कहा मीओसिस के दौरान क्रोमोसोम्स पेयर अप हो रहे हैं, इसका मतलब जो नेक्स्ट जनरेशन में करेक्टरिस्टिक्स ट्रांसफ़र हो रही है वो क्रोमोसोम्स के थ्रू ट्रांसफ़र हो रही है। तो इनकी ये थ्योरी जो सी थी वो एक अच्छी, आ, मतलब एक बहुत बड़ा पॉइंट था जो सपोर्ट कर रहा था chromosomal theory of inheritance को। अब कुछ एविडेंस थे जो सूटन की थ्योरी को सपोर्ट कर रहे थे और इसके ऊपर एक ऑब्जेक्शन भी था। अब हम वो एविडेंस देखते हैं जो इसकी थ्योरी को सपोर्ट कर रहे थे। सबसे पहला एविडेंस जो है वो क्या है, Reproduction involves initial union of only two cells. जो रिप्रोडक्शन है, जब रिप्रोडक्शन वाला टॉपिक हमने पढ़ा होगा आप लोगों ने भी, <clears throat> उसमें हमने देखा था फर्टिलाइजेशन के दौरान दो ये गैमीट्स जो हैं वो आपस में मिलते हैं, तो एग और स्पर्म है वो गैमीट्स जो से हैं। तो यही बात जो सी है वो उसकी थ्योरी, ये वाला जो पॉइंट है वो उसकी थ्योरी को सपोर्ट कर रहा है, क्योंकि इनके ही इन गैमीट्स के अंदर ही क्रोमोसोम्स हैं और वो जब उनकी यूनियन हो रही है, पेयर अप हो रहे हैं, तो फिर वो नेक्स्ट जनरेशन में 46 जो क्रोमोसोम्स हैं उनको सेम रखने में, उनकी जो सी तादाद है उसको सेम रखने में एक मेजर रोल प्ले कर रहे हैं इस तरह से। और सेकंड पॉइंट जो है उनका वो मेंडल्स के वर्क से रिलेटेड था। सेकंड एविडेंस जो है वो किस चीज़ कैसा है वो देखें। सेकंड पॉइंट इसका है, if Mendel work correct then two gametes must have equal hereditary contribution. अगर मेंडल का जो वर्क था वो सही है, उस मेंडल ने अपना वर्क में यही बताया, अपने वर्क में यही बताया था कि जो गे-, दो गैमीट्स हैं वो इक्वल कंट्रीब्यूशन देते हैं, अ, हेरिडिटी के अंदर। तो स्पर्म और एग जो सी उसकी अगर हम स्ट्रक्चर देखें तो उसमें हमें थोड़ी सी डिफरेंस नज़र आता है कि स्पर्म के पास साइटोप्लाज्म थोड़ी अमाउंट में होता है जबकि एग के पास वो ज़्यादा अमाउंट में होता है। तो इसका मतलब जो हेरिडेटरी मटेरियल है वो साइटोप्लाज्म में नहीं मौजूद होगा, वो हेरिडेटरी मटेरियल फिर कहाँ पर होगा, गैमीट्स के जो न्यूक्लियाई हैं उनके अंदर होगा लाजमी तौर पर। ये चीज़ जो सी है ये उसको सपोर्ट कर रही है। तो पूरा जो सा इसका सेकंड एविडेंस है वो क्या होगा, if the Mendel work correct then two gametes must have equal hereditary contribution but sperm have little cytoplasm and egg contain large, so the hereditary material must be inside the nuclei of the gametes. तो वो लाजमी तौर पर कहाँ पर होने चाहिए, गैमीट्स के जो न्यूक्लियाई हैं उनके अंदर होना चाहिए ये जो हेरिडेटरी मटेरियल है। और हमें पता है जो क्रोमोसोम्स हैं वो किसके अंदर पाए जाते हैं, वो भी न्यूक्लियाई के या न्यूक्लियस के अंदर ही पाए जाते हैं। तो ये जो एविडेंस है ये भी सुटन की थ्योरी को सपोर्ट कर रहा है। तीसरा एविडेंस हम देखते हैं अभी। तो तीसरा एविडेंस जो सपोर्ट कर रहा है सुटन की थ्योरी को वो है, उसको एक दफ़ा रीड आउट करते हैं। Diploid individual have two copies of each pair of homologous chromosomes but the gamete have only one. So chromosomes segregate during meiosis and each pair of homology orient on the metaphase plate independent, independently of every other pair. इस पॉइंट में क्या चीज़ क्लियर की जा रही है या क्या चीज़ बताई जा रही है, इसमें उसने कहा है कि जो डिप्लाइड इंडिविजुअल्स हैं उनके पास होमोलोगस क्रोमोसोम्स की टू कॉपीज़ होती हैं, ठीक है। जिस तरह हमारे अंदर अगर हम डिप्लाइड इंसान डिप्लाइड ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, उसके पास फोर्टी, फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम्स होंगे, number of chromosomes, but gametes have only one, लेकिन गैमीट्स के पास हाफ तादाद होती है उनकी। अगर हमारा गैमीट होगा तो जिस तरह स्पर्म है उसके पास ट्वेंटी थ्री होंगे और एग जो अलग गैमीट है उसके पास ट्वेंटी थ्री होंगे, तो इनके पास क्या है, हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हैं। इस व-, यही बात इसके अंदर बताई गई है। Diploid individual have two copies of each pair of homologous chromosomes but the gametes have one.
इसके बाद आगे क्या कहा है, उसने कहा ये गैमीट्स अलग अलग हैं इसीलिए क्रोमोसोम जो से हैं वो सेग्रीगेट कर रहे हैं। ये क्यों अलग अलग हैं? इसलिए क्योंकि मियोसिस के दौरान जो क्रोमोसोम्स हैं वो एक दूसरे से सेग्रीगेट कर रहे हैं, अलग हो रहे हैं, और जब वो अलग होंगे तो each pair of homologous chromosome, जो होमोलोगस क्रोमोसोम का जो भी पेयर है वो मेटाफेज पे, मेटाफेज प्लेट जो सी है उस पर इंडिपेंडेंटली दूसरा पेयर जो है उसके साथ वो मिलेगा, ठीक है, उसके बाउंड नहीं है कि वो किसके साथ मिले या जो भी है वो किसी के भी साथ जाकर मिलेगा। तो ये जो सा पॉइंट है ये क्लियर कर रहा है कि क्रोमोसोम जो से हैं वो अलग होते हैं, वो आगे नेक्स्ट जनरेशन में अपना जो जेनेटिक मटेरियल है या जो हेरिडिटी है उसको आगे ट्रांसफ़र कर रहे हैं। अब ये जो पॉइंट था ये भी क्लियर इसको कर रहा था, सूटन की थ्योरी को सपोर्ट कर रहा था। अब ऑब्जेक्शन क्या थी सूटन की थ्योरी पे वो देखते हैं। सूटन की थ्योरी पर ऑब्जेक्शन ये था, इसको एक दफ़ा रीड करते हैं। Why does the number of number of characters that assort independently in an organism often greatly exceed the, uh, the number of chromosomes pair that organism possess? कि जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हैं, नंबर ऑफ करैक्टर्स जो नेक्स्ट जनरेशन में जा रहे हैं वो क्यों इतने ज़्यादा होते हैं, वो ज़्यादा क्यों होते हैं, किससे ज़्यादा होंगे, नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स के पेयर से। कि जिस तरह अगर एक ऑर्गेनिज्म है उसके पास अगर ट्वेंटी थ्री करैक्टरिस्टिक्स हैं, मतलब ट्वेंटी थ्री वो हैं क्रोमोसोम्स एक गैमीट, दूसरे के पास ट्वेंटी थ्री, तो दोनों मिले आगे फोर्टी सिक्स ट्रांसफ़र हुए, तो करैक्टरिस्टिक्स जो सी है वो फोर्टी सिक्स आगे जानी चाहिए, इसके मुताबिक उन्होंने ये कहा था। लेकिन वो कहते हैं आगे जो करैक्टरिस्टिक्स जा रही हैं वो बहुत ज़्यादा होती हैं, तो जो नंबर ऑफ़ करैक्टर्स हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं as compare to number of chromosomes के। तो ये ऑब्जेक्शन था इसकी थ्योरी पर कि ये ऐसा क्यों होता है।